हेलो फ्रेंड्स, तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल LearnOpediA पे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सीईटी के past year questions of derivative of composite functions. तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिटर हो और अगर आप चाहते हो कि ट्वेल्थ का या फिर सीईटी का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आने के बाद आपको उसका नोटिफिकेशन मिलना चाहिए तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे LearnOpediA चैनल को और यह बेल आइकॉन में ऑल नोटिफिकेशन दबाना भी मत भूलिए, सो that आपको हमारा कोई भी नया वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए अभी विदाउट वेस्टिंग टाइम अभी हम देखते हैं हमारे सीईटी के past year questions of derivative of composite function. तो दोस्तों in case of derivative of composite function हम कौन सा रूल अप्लाई करते हैं? तो हम इस केस में अप्लाई करते हैं चेन रूल, जिसके हिसाब से हम क्या करते हैं, पहले ये जो सबसे बाहर वाला फंक्शन है उसका हम यहाँ पे फाइंड करते हैं डेरिवेटिव, देन उस आंसर को हम फिर से मल्टीप्लाई करते हैं जो भी उसके अंदर वाला फंक्शन रहेगा उसके डेरिवेटिव से, देन उसको भी अगेन हम मल्टीप्लाई करते हैं अगर उस फंक्शन के अंदर भी और कोई दूसरा फंक्शन है उससे। तो इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, तो हम पहले सबसे बाहर वाले फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, देन उसको मल्टीप्लाई करते हैं उसके अंदर वाले फंक्शन के डेरिवेटिव के साथ, और उसके बाद अगेन हम मल्टीप्लाई करते हैं उसके अंदर वाले फंक्शन के डेरिवेटिव के साथ, और ऐसा हम तब तक करते जाते हैं जब तक यहाँ पे अंदर वाले फंक्शंस खत्म नहीं हो जाते। तो दोस्तों अगर आपको ये derivative of composite function detail में समझना है तो आप जाके हमारा डेरिवेटिव ऑफ कंपोजिट फंक्शन का वीडियो भी देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर यहाँ पे ऊपर आई बटन में। तो दोस्तों चलिए अभी हम देखते हैं हमारा first past year question of derivative of composite function. तो दोस्तों यहाँ पे हमने ये फर्स्ट वाला सम बहुत ही बेसिक वाला लिया है और ये वीडियो एंड होने तक यहाँ पे हम दो से तीन क्रिटिकल वाले या फिर ट्रिकी वाले क्वेश्चंस भी देखेंगे जो सीईटी के एग्जाम में दो से तीन बार पूछे गए हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको ये वीडियो स्टार्ट टू एंड ध्यान तक देखना है, जिससे क्या होगा आप ये इनिशियल वाले सम्स में आपके basic of composite function clear कर लोगे और by the end of this video आपको वो ट्रिकी वाले सम भी बहुत ही इजीली समझ में आएंगे। तो इसके लिए वीडियो स्टार्ट टू एंड ध्यान से जरूर देखिए और इसमें से कोई भी पॉइंट मिस आउट मत कीजिए। तो चलिए अभी हम सॉल्व करते हैं हमारा फर्स्ट वाला Past Year Question, जो कि है if y is equal to cos of 2x plus 45, तो यहाँ पे हमें फाइंड करना है उसका dy upon dx का वैल्यू और हमें दिए हैं ये वाले ऑप्शंस।
तो दोस्तों यहाँ पे ये दिया हुआ फंक्शन कंपोजिट फंक्शन है क्या? तो ये एक कंपोजिट फंक्शन है, क्योंकि यहाँ पे एक बाहर फंक्शन है जो कि है कॉस वाला, और उसके इनसाइड भी और एक दूसरा फंक्शन प्रेजेंट है जो कि है two x plus forty five. तो दोस्तों अभी हमें चेन रूल के हिसाब से इसका फाइंड करना पड़ेगा डेरिवेटिव। तो दोस्तों अभी इसका हम डेरिवेटिव कैसे फाइंड करेंगे? तो पहले हम ये बाहर वाले फंक्शन का फाइंड करेंगे डेरिवेटिव। तो दोस्तों यहाँ पे बाहर वाला फंक्शन है कॉस, तो कॉस का डेरिवेटिव आता है माइनस साइन, तो यहाँ पे आएगा माइनस साइन, और यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर क्या है तो वो है two x plus forty five. तो दोस्तों आपको सीईटी के एग्जाम में और एक बात यह भी ध्यान रखनी है कि आपको ये आंसर फाइनल तक हमेशा फाइंड नहीं करना है। जब आपको हम जो आंसर फाइंड कर रहे हैं उसे और बाकी के आंसर्स को कंपेयर करके अगर हमें फाइनल आंसर मिलता है तो हमें उसे डायरेक्टली यहाँ पे मार्क करके नेक्स्ट वाला क्वेश्चन सॉल्व करना है, क्योंकि अगर हम इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करते बैठ गए तो हमारा यहाँ पे एक्स्ट्रा टाइम वेस्ट होने वाला है। तो अभी यहाँ पे हमने क्या किया, पहले ये कॉस का फाइंड किया डेरिवेटिव जो कि आया minus sine two x plus forty five. तो अभी इसके आगे हमें इनटू में ये जो इनर वाला फंक्शन है उसका डेरिवेटिव यहाँ पे लिखना है। बट दोस्तों अभी उसके पहले हम पहले चेक करते हैं कि ये वाला आंसर कहीं पर मैच कर रहा है या फिर नहीं। तो अभी यहाँ पे है sine of two x plus forty five, तो sine of two x plus forty five तो सारे ऑप्शंस में प्रेजेंट है, बट यहाँ पे है ये निगेटिव वाला साइन। तो यहाँ पे निगेटिव साइन कहाँ कहाँ पे है, तो ऑप्शन ए में और ऑप्शन डी में। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा डायरेक्टली ये ऑप्शन बी और ये ऑप्शन सी बाहर हो गया, बट अभी भी हमें ये ऑप्शन ए और ऑप्शन डी में फाइनल आंसर नहीं पता। तो इसके लिए अभी हम इस सम को आगे भी सॉल्व करेंगे। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो इनर वाला फंक्शन है two x plus forty five उसका हम डेरिवेटिव लिखेंगे यहाँ पे। तो दोस्तों ये two x plus forty five में से ये टू एक्स का डेरिवेटिव आएगा यहाँ पे टू और प्लस ये फोर्टी फाइव एक कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव आएगा जीरो, तो वो हमें यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों अभी हमारा फाइनल आंसर क्या आ गया, तो हमारा फाइनल आंसर है minus two into sine of two x plus forty five. तो दोस्तों अगर हम ऑप्शन ए में देखेंगे तो यहाँ पे इंटू में है पाई बाय नाइनटी, तो यहाँ पे कहीं पर भी पाई बाय नाइनटी नहीं है, तो ये ऑप्शन ए भी हो गया कैंसिल। तो इसीलिए हमारा फाइनल आंसर है ऑप्शन डी। तो दोस्तों इसीलिए हमारा ये दिए हुए y का फाइनल आंसर आएगा ऑप्शन डी, जो कि है minus two sine two x plus forty five. तो चलिए अभी हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट वाला सम।
देन दोस्तों हमारा नेक्स्ट सम है, हमें एक दिया है फंक्शन जो कि है cos of one minus x square और ब्रैकेट के बाहर ये वन माइनस एक्स स्क्वायर का भी स्क्वायर और हमें फाइंड करना है उसका डेरिवेटिव। तो दोस्तों ये भी एक कंपोजिट वाला फंक्शन है क्योंकि यहाँ पे फंक्शन के अंदर दूसरे फंक्शन भी प्रेजेंट है। तो यहाँ पे पहले हम ये बाहर वाला फंक्शन जो कि है कॉस उसका पहले फाइंड करेंगे डेरिवेटिव। देन ये ब्रैकेट के ऊपर यहाँ पे जो रेस्ट टू में टू है उसका हम फाइंड करेंगे डेरिवेटिव और उसके बाद ये जो ब्रैकेट के अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर है उसका भी हम फाइंड करेंगे डेरिवेटिव और इन तीनों आंसर्स को हम करेंगे मल्टीप्लाई। तो चलिए अभी हम फाइंड करते हैं इस फंक्शन का डेरिवेटिव। तो दोस्तों अभी इसका डेरिवेटिव कैसे आएगा, तो पहले ये कॉस का डेरिवेटिव क्या आएगा, तो उसका डेरिवेटिव आएगा माइनस साइन और यहाँ पे ब्रैकेट में आएगा ये वन माइनस एक्स स्क्वायर और उसके बाहर भी ये स्क्वायर। तो दोस्तों अभी यहाँ पे हम ये ऑप्शंस भी चेक करेंगे, बट दोस्तों अभी हम ये माइनस वाला साइन देख के ये ऑप्शन सी को डायरेक्टली कैंसिल आउट नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे ये इनर वाले फंक्शन में यहाँ पे ये नेगेटिव वाला साइन भी प्रेजेंट है, जिसकी वजह से ये आगे जाके पॉजिटिव भी हो सकता है, बट अभी तक हमें वो पता नहीं है। तो अभी हम क्या करते हैं, पहले तो हम चेक करते हैं कि सारे फंक्शंस में यहाँ पे sine of one minus x square का स्क्वायर है कि नहीं है। तो ये सारे ऑप्शंस में यहाँ पे ये sine of one minus x square का स्क्वायर ये वाला पार्ट प्रेजेंट है। तो दोस्तों अभी हम ये कॉस के बाद अभी हम ये जो स्क्वायर वाला पार्ट है उसका हम फाइंड करेंगे डेरिवेटिव और इससे हम करेंगे इस आंसर के साथ मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे आएगा इनटू। तो दोस्तों जब भी हमें ये इस तरह से किसी फंक्शन के ऊपर यहाँ पे रेस्ट टू में पावर दिया होता है तो हम यूज करते हैं एक्स रेस टू एन वाला फॉर्मूला, जिसके हिसाब से हमारा डेरिवेटिव आता है, ये जो एन है जो पावर है वो आता है यहाँ पे बाहर इनटू यहाँ पे आएगा ये x raise to n minus one. तो यहाँ पे हमारा अंदर वाला फंक्शन कौन सा है, वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसके रेस टू जो एन है वो बनेगा n minus one, so two minus one बनेगा यहाँ पे वन, जो कि हमें यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अभी नया वाला टर्म कौन सा मिला है जो कि है वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो ये वाला टर्म भी यहाँ पे सारे ऑप्शंस में प्रेजेंट है। तो अभी तक हमारा इसमें से कोई भी आंसर कैंसिल आउट नहीं हुआ है। तो दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, इसे और भी आगे सिंप्लीफाई करेंगे। तो दोस्तों अभी हमने ये स्क्वायर वाले पार्ट का तो फाइंड कर लिया डेरिवेटिव। तो अभी हमारा लास्ट वाला फंक्शन सबसे अंदर वाला कौन सा बचा है, तो वो है वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो दोस्तों ये वन माइनस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा, तो ये वन एक कांस्टेंट है तो इसका डेरिवेटिव आएगा जीरो और आगे है ये माइनस साइन। तो दोस्तों अभी यहाँ पे आएगा ये माइनस साइन, देन यहाँ पे है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आता है, तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आता है माइनस टू एक्स। तो दोस्तों अभी हमें बस इसे सिंप्लीफाई करना है to get the final answer. तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये वाला माइनस साइन और ये वाला माइनस साइन दोनों हो जाएंगे प्लस। तो दोस्तों अभी ये फाइनल सिंप्लीफिकेशन के बाद इन आंसर्स में से हमारा पॉजिटिव वाला आंसर कौन सा है, तो वो है ऑप्शन सी। तो इसका मतलब ये हो सकता है हमारा फाइनल वाला आंसर। तो अभी इसे हम थोड़ा सा और आगे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी ये टू इंटू ये वाला टू वो बन जाएंगे फोर और इंटू उसके साथ है ये एक्स, तो यहाँ पे आएगा प्लस फोर एक्स। तो अभी इसमें प्लस फोर एक्स तो सिर्फ ये सी वाले ऑप्शन में ही प्रेजेंट है, तो ये सी ऑप्शन बन जाएगा हमारा फाइनल वाला आंसर। तो दोस्तों आपके रेफरेंस के लिए मैं यहाँ पे इसे सिंप्लीफाई करके लिख देता हूँ हमारा फाइनल वाला आंसर। तो दोस्तों ये माइनस और ये वाला माइनस बन गया यहाँ पे प्लस, देन ये टू इंटू टू एक्स वो बन जाएगा यहाँ पे फोर एक्स, देन यहाँ पे है ये ब्रैकेट के अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर और यहाँ पे इंटू में आएगा अभी ये साइन वाला पार्ट जो कि है sine inside bracket one minus x square और यहाँ पे है उसका भी स्क्वायर। तो दोस्तों ये बन जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो दोस्तों अभी तक आपको ये सम्स हेल्पफुल लगे हैं तो आप जाके हमारे LearnOpediA चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वो बेल आइकॉन में ऑल नोटिफिकेशंस दबाना मत भूलिए, सो दैट आपको ऐसे और भी नए वीडियोस आते ही हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए अभी हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट वाला सम। देन दोस्तों हमारा नेक्स्ट सम है if y is equal to और हमें ये वाला फंक्शन दिया है जो कि है under root sine of root x और हमें फाइंड करना है उसका डेरिवेटिव और हमें दिए हैं ये वाले ऑप्शंस। तो दोस्तों यहाँ पे भी ये कंपोजिट वाला फंक्शन है क्योंकि यहाँ पे सबसे बाहर फंक्शन है रूट वाला, देन उसके अंदर है एक साइन वाला फंक्शन और उसके अंदर भी यहाँ पे एक है रूट वाला फंक्शन। तो दोस्तों चलिए अभी हम यहाँ पे भी अप्लाई करते हैं हमारा चेन रूल। तो यहाँ पे अभी हमारा सबसे बाहर वाला फंक्शन कौन सा है, तो वो है ये रूट वाला। तो दोस्तों अभी रूट वाले फंक्शन का डायरेक्टली डेरिवेटिव कैसे आता है, तो दोस्तों समझो अगर हमें कोई भी एक फंक्शन दिया है एज रूट एक्स, तो उसका डायरेक्टली डेरिवेटिव क्या आता है, तो उसका डेरिवेटिव आता है directly as one upon two root x. तो इस केस में हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं वन अपॉन टू और ये जो भी कंप्लीट फंक्शन है उसे हम यहाँ पे डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो दोस्तों अभी हम ये सेम यहाँ पे अप्लाई करेंगे इस रूट वाले केस में। तो दोस्तों अभी यहाँ पे हमारा फंक्शन है root of sine root x, तो इसका अभी डायरेक्टली ये आंसर कैसे आएगा, तो यहाँ पे डायरेक्टली डेरिवेटिव कैसे आएगा, तो यहाँ पे आएगा पहले one upon टू, और यहाँ पे हम ये जो ये रूट वाला कंप्लीट फंक्शन है उसे हम यहाँ पे डिनोमिनेटर में पुट करेंगे। तो यहाँ पे आएगा under root sine root x. तो दोस्तों अभी हम ये सम को आगे सॉल्व करने से पहले पहले एक बार ये आंसर के साथ चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें डिनोमिनेटर में दिख रहा है under root sine root x. तो दोस्तों अगर आप ये ऑप्शन बी में देखोगे तो यहाँ पे ये अपॉन में ये under root sine root x present नहीं है। सिमिलरली वो यहाँ पे भी प्रेजेंट नहीं है और यहाँ पे भी अपॉन में प्रेजेंट नहीं है। तो दोस्तों ये under root sine root x सिर्फ प्रेजेंट है ये ऑप्शन ए में। तो इसके लिए हमारा ये ऑप्शन ए बन जाएगा डायरेक्टली ये फाइनल आंसर। तो देखा दोस्तों, अगर हम स्टार्टिंग में ही ये कंप्लीट आंसर फाइंड करने से पहले अगर हम ऑप्शंस के साथ हमें मिले हुए आंसर को टैली करते हैं तो हमें डायरेक्टली ये फाइनल आंसर इस तरह से मिल सकता है, जिससे दोस्तों आपका एग्जाम में बहुत सारा टाइम ये सम सॉल्व करने का सेव हो जाएगा। तो अभी ये फाइनल आंसर मिलने के बाद भी आपके रेफरेंस के लिए मैं सम को आगे सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी तक तो हमने ये रूट वाले पार्ट का फाइंड किया डेरिवेटिव, देन यहाँ पे आएगा इनटू, देन इसके बाद ये रूट के बाद यहाँ पे अंदर फंक्शन है साइन वाला, तो यहाँ पे है साइन रूट एक्स, तो साइन का डेरिवेटिव आएगा यहाँ पे कॉस, तो यहाँ पे साइन का डेरिवेटिव आएगा cos of root x. Then again यहाँ पे आएगा इनटू, देन यहाँ पे अंदर कौन सा फंक्शन है, तो यहाँ पे है ये रूट वाला फंक्शन। तो दोस्तों अगेन अगर ये रूट वाला फंक्शन है तो रूट एक्स का डायरेक्टली डेरिवेटिव आता है one upon two root x, तो यहाँ पे आएगा one upon two root x. तो दोस्तों अगर हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो अभी हमें आगे क्या मिलेगा, तो इसे अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे सिर्फ ये न्यूमरेटर में प्रेजेंट है ये कॉस रूट एक्स, देन यहाँ पे अपॉन में आएगा ये टू इंटू टू बनेगा यहाँ पे फोर, देन यहाँ पे है ये रूट एक्स इंटू यहाँ पे ये साइन ऑफ रूट एक्स। तो दोस्तों ये बन जाएगा हमारा final answer for this given function. But दोस्तों सीईटी के एग्जाम में आपको ये कंप्लीट यहाँ तक सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको इनिशियल स्टेप में ही मिलता है कि हमारा फाइनल आंसर है ये ऑप्शन ए, तो आपको यहीं पर टिक करना है ऑप्शन ए को और आपको सॉल्व करना है नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो दोस्तों अभी तक हम ये जो सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं उन सारे सम्स के ऊपर आपको प्रैक्टिस सम्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और उन सारे प्रैक्टिस सम्स के आंसर मैं कल कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर दूंगा। और दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें कमेंट सेक्शन में ये भी कमेंट करते हैं कि इन प्रैक्टिस सम्स के ऊपर भी एक डिटेल वाला वीडियो बना दीजिए। तो दोस्तों अगर इस वीडियो को आप जल्दी से एक मंथ के अंदर थाउजेंड लाइक्स तक पहुंचा देते हो तो मैं इन प्रैक्टिस सम्स के ऊपर एक डिटेल वाला वीडियो जरूर बना दूंगा। तो दोस्तों अगर आपको भी ऐसे लगता है कि इन प्रैक्टिस सम्स के ऊपर एक डिटेल वाला वीडियो आना चाहिए तो जल्दी से इस वीडियो को एक मंथ के अंदर थाउजेंड लाइक्स तक पहुंचा दीजिए।
और दोस्तों अभी तक आपको ये Past Year Questions हेल्पफुल लगे हैं तो आप ये वीडियो आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं, जिससे आपके फ्रेंड्स भी एग्जाम में ये कंपोजिट फंक्शन वाले सम्स इजीली सॉल्व कर पाएंगे। और दोस्तों इन सारे क्वेश्चंस में अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ क्वेरी हो तो आप हमें वो COMMENT SECTION में कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको आपके कोई क्वेरीज हमारे साथ या फिर बाकी सारे स्टूडेंट्स के साथ भी डिस्कस करने हैं तो आप हमें वो टेलीग्राम पे भी पोस्ट कर सकते हैं। तो उस टेलीग्राम ग्रुप का आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आप आपके कोई भी क्वेरीज अगर हमारे साथ डिस्कस करने हैं तो वहां पे भी पोस्ट कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट वाला Past Year Question. Then दोस्तों हमारा नेक्स्ट सम है find derivative of e raise to x into log of one plus x square. तो दोस्तों यहाँ पे हमें दो टर्म्स दिए हैं मल्टीप्लिकेशन में, जिसमें से फर्स्ट वाला है e raise to x और सेकेंड वाला टर्म है log of one plus x square. तो दोस्तों अगर डेरिवेटिव के केस में अगर दो वेरिएबल वाले टर्म्स होते हैं मल्टीप्लिकेशन में तो यहाँ पे हम अप्लाई करते हैं u into we वाला रूल। तो दोस्तों अभी इसमें से हमारा ये e raise to x बन जाएगा u वाला टर्म और ये log of one plus x square बन जाएगा हमारा v वाला टर्म। तो दोस्तों चलिए अभी हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं हमारा मल्टीप्लिकेशन का मतलब u into we वाला फॉर्मूला। तो दोस्तों उस फॉर्मूला के हिसाब से पहले हम क्या करते हैं, ये जो फर्स्ट वाला टर्म है उसका हम फाइंड करते हैं डेरिवेटिव। तो दोस्तों ये e raise to x का डेरिवेटिव क्या आता है, तो ये e raise to x का डेरिवेटिव आता है सेम, जो कि आता है e raise to x। Then यहाँ पे इनटू, देन ये सेकेंड वाला टर्म आएगा एज इट इज। तो ये सेकेंड वाला टर्म है log of one plus x square और इसके आगे आएगा प्लस और यहाँ पे आगे हम आगे वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। बट दोस्तों ये आगे वाला फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले हम ये जो हमें आंसर मिला है उसको चेक करते हैं हमारे दिए हुए आंसर्स के साथ। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये log of one plus x square सारे आंसर्स में प्रेजेंट है और ये e raise to x भी यहाँ पे ब्रैकेट के बाहर कॉमन लिया है। तो दोस्तों वो भी है सारे आंसर्स में कॉमन। तो इसमें से अभी हम कौन सा भी आंसर फाइनलाइज नहीं कर सकते। तो चलिए अभी हम इसे आगे सिंप्लीफाई करते हैं। तो दोस्तों इस फॉर्मूला में यहाँ पे आगे होता है ये फर्स्ट वाला term as it is into ये सेकेंड वाले टर्म का यहाँ पे आएगा डेरिवेटिव। तो दोस्तों अभी हमारा सेकेंड वाला टर्म है log of one plus x square. तो दोस्तों अब ये log of one plus x square का डेरिवेटिव कैसे आएगा, तो यहाँ पे ये फंक्शन है अभी कंपोजिट फंक्शन, तो इसमें पहले हम फाइंड करेंगे ये log का डेरिवेटिव। तो दोस्तों log x का डेरिवेटिव होता है वन अपॉन एक्स। तो यहाँ पे भी ये log वाले फंक्शन का डेरिवेटिव आएगा वन अपॉन, बस यहाँ पे x के बदले आएगा ये अंदर वाला पार्ट जो कि है वन प्लस एक्स स्क्वायर।
और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इंटू करेंगे ये जो अंदर वाला फंक्शन है उसके डेरिवेटिव के साथ। तो दोस्तों अभी इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, तो ये वन का डेरिवेटिव आएगा जीरो और ये एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आएगा टू एक्स। तो दोस्तों अभी ये हो गया हमारा log of one plus x square का डेरिवेटिव। तो दोस्तों अभी हम यहाँ से इन दोनों टर्म्स में से अगर ये e रेज टू एक्स को लेंगे कॉमन तो ये जाएगा यहाँ पे बाहर कॉमन, तो वो सारे आंसर्स में ही यहाँ पे बाहर प्रेजेंट है। देन अगर ये e रेज टू एक्स जाता है बाहर कॉमन तो यहाँ पे क्या बचेगा, तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म में बचेगा log of one plus x square, तो वो भी यहाँ पे सारे टर्म्स में प्रेजेंट है। देन यहाँ पे है पॉजिटिव साइन। तो दोस्तों अभी यहाँ पे पॉजिटिव साइन कहाँ पर है, तो ये ए वाले ऑप्शन में, देन ये बी वाले ऑप्शन में यहाँ पे है निगेटिव साइन, तो ये हो गया कैंसल्ड आउट। देन ये डी वाले ऑप्शन में भी यहाँ पे है निगेटिव साइन, तो ये भी हो गया कैंसल्ड आउट। और दोस्तों अभी यहाँ पे ये ऑप्शन ए में क्या है, तो यहाँ पे है two x upon one plus x square, तो यहाँ पे भी है ये two x upon one plus x square. तो दोस्तों ये ऑप्शन ए बन जाएगा हमारा फाइनल आंसर। और अगर हम ये ऑप्शन सी को देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ प्रेजेंट है ये एक्स और हमारे आंसर में प्रेजेंट है ये टू एक्स, तो ये ऑप्शन सी भी यहाँ पे हो जाएगा कैंसल्ड आउट। तो इसके लिए हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर है ऑप्शन ए। तो दोस्तों चलिए अभी हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट वाला सम। देन दोस्तों हमारा नेक्स्ट सम है if y is equal to log of log x to the base two और इस वाले लॉग का भी बेस है टू और हमें फाइंड करना है इस y का डेरिवेटिव, मतलब dy upon dx, और हमें दिए है ये वाले ऑप्शंस। तो दोस्तों जब भी हम डेरिवेटिव टॉपिक में डेरिवेटिव निकालते वक्त लॉग का फॉर्मूला अप्लाई करते हो तो उस केस में ये लॉग का बेस होता है e। तो दोस्तों अभी हमारे इस केस में यहाँ पे बेस तो है टू, तो इसके लिए पहले हमें इस बेस को कन्वर्ट करना पड़ेगा टू द बेस ई। तो दोस्तों अभी ये y आगे किस तरह से कन्वर्ट होगा, तो पहले हम ये बाहर वाले लॉग टू को रखते हैं एज इट इज। देन यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, अगर ये लॉग x है टू द बेस टू तो इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं log x upon log two. तो दोस्तों अभी इस केस में यहाँ पे कोई भी बेस मेंशन नहीं किया है, तो इस केस में हमारा बेस है e। तो दोस्तों अभी इसके बाद यहाँ पे इस बाहर वाले लॉग का भी बेस है टू, तो हम यहाँ पे भी ये सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो ये लॉग ऑफ ये ऊपर वाला पार्ट जो कि है लॉग ऑफ लॉग एक्स और यहाँ पे अपॉन में है लॉग टू, और ये सारे लॉग वाले टर्म के यहाँ पे अपॉन में आएगा ये टू वाला लॉग, तो यहाँ पे आएगा लॉग टू। तो दोस्तों यहाँ पे हमने क्या किया, ये log x to the base two को पहले हमने कन्वर्ट किया log x upon log two में, देन हमने ये वाला जो बेस था टू उसके लिए यहाँ पे ये लॉग टू लिया सेपरेट। तो यहाँ पे क्या किया हमने, ये लॉग ऑफ ये ऊपर वाला पार्ट जो कि है log x upon log two, और ये जो बेस में टू था उसके लिए हमने यहाँ पे सेपरेट लिखा लॉग टू। तो यहाँ पे अभी मैं ये वाले टर्म को इस तरह से भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे क्या करूंगा मैं, ये जो अपॉन में लॉग टू है उसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेपरेट। तो यहाँ पे आएगा one upon log two, then यहाँ पे आएगा इनसाइड ब्रैकेट। तो दोस्तों आपको तो ये लॉग वाला फॉर्मूला पता ही होगा। तो जब हमें दिया होता है log of a upon b तो इसका आंसर आता है log a minus log b। तो अगर हमें लॉग के अंदर a अपॉन बी दिया होता है तो हम क्या करते हैं, log of this a minus log of this b। तो दोस्तों ये फॉर्मूला हम यहाँ पे कैसे अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे आएगा ये बाहर वाला लॉग, देन हमारा ये a वाला टर्म कौन सा है, तो हमारा a वाला टर्म है लॉग x, तो यहाँ पे आएगा a के बदले लॉग x, देन बीच में है ये निगेटिव साइन, देन यहाँ पे आएगा लॉग ऑफ b। तो यहाँ पे हमारा b वाला टर्म कौन सा है, तो हमारा b वाला टर्म है लॉग टू। तो दोस्तों यहाँ पे हमने क्या किया, इस log of log x upon log two को कन्वर्ट किया इस तरह से log a minus log b वाला फॉर्मूला अप्लाई करके। तो दोस्तों ये तो बन गया अभी हमारा सिंप्लीफाइड वाला y का वैल्यू। तो अभी हम फाइंड करते हैं इसका डेरिवेटिव। तो अभी इसका y का डेरिवेटिव आएगा dy upon dx। तो दोस्तों अभी हम इसका डेरिवेटिव लेंगे तो ये वाला पार्ट तो रहेगा कॉमन बाहर के साइड, जो कि है वन अपॉन लॉग टू। तो दोस्तों अगर हम ये आगे का सिंप्लीफिकेशन करने से पहले पहले हम चेक कर लेते हैं कि ये अपॉन में लॉग टू कौन से कौन से आंसर में प्रेजेंट है। तो अगर हम ये ऑप्शन ए में देखेंगे तो यहाँ पे प्रेजेंट है अपॉन में लॉग एक्स, बट यहाँ पे ये लॉग टू प्रेजेंट नहीं है, तो हमारा ये ए ऑप्शन हो जाएगा कैंसल्ड आउट। देन अगर हम ये ऑप्शन बी में भी देखेंगे तो यहाँ पे प्रेजेंट है log of two x, but यहाँ पे ये लॉग टू प्रेजेंट नहीं है, तो ये ऑप्शन बी भी हो जाएगा कैंसिल। देन अगेन ये ऑप्शन डी में भी यहाँ पे प्रेजेंट है log x to the base two, but यहाँ पे भी लॉग टू प्रेजेंट नहीं है, तो हमारा ये ऑप्शन डी भी हो जाएगा कैंसल्ड आउट। देन दोस्तों अभी यहाँ पे बचता है हमारा ऑप्शन सी।
जिसमें यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे log 2 अपॉन में प्रेजेंट है, जिसका बेस है e। तो दोस्तों हमने कुछ मिनट पहले ही देखा था कि अगर यहाँ पे कुछ भी बेस मेंशन नहीं किया रहेगा तो वो रहेगा बेस e। तो दोस्तों अगर यहाँ पे ये प्रेजेंट है log 2 वाला टर्म तो ये ऑप्शन सी बन जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो दोस्तों अभी यहाँ पे हमें फाइनल आंसर तो मिल गया। तो अभी मैं इस सम को यहाँ पे आपके रेफरेंस के लिए सॉल्व कर देता हूँ। तो दोस्तों अभी यहाँ पे तो हमारा फर्स्ट वाला टर्म क्या है, तो वो है log of log x। तो दोस्तों ये वाला टर्म बन जाएगा हमारा कंपोजिट वाला फंक्शन, क्योंकि इसमें पहले यहाँ पे बाहर प्रेजेंट है ये लॉग वाला फंक्शन और इसके अंदर भी प्रेजेंट है ये लॉग वाला फंक्शन। तो दोस्तों अभी लॉग x का डेरिवेटिव क्या होता है, तो वो होता है वन अपॉन एक्स। तो ये वाले लॉग का डेरिवेटिव आएगा वन अपॉन एक्स। तो दोस्तों इस लॉग के अंदर सिर्फ x है क्या, तो नहीं, तो यहाँ पे प्रेजेंट है ये लॉग x। तो हम ये वाला टर्म यहाँ पे लिखेंगे अपॉन में, then into ये जो ब्रैकेट के अंदर वाला लॉग x है उसका अगेन हम फाइंड करेंगे यहाँ पे डेरिवेटिव। तो ये ब्रैकेट के अंदर वाले लॉग x का डेरिवेटिव आएगा अगेन वन अपॉन एक्स। तो दोस्तों ये तो बन जाएगा derivative for this log of log x। Then यहाँ पे आएगा माइनस साइन, बट अभी दोस्तों यहाँ पे आगे वाला टर्म क्या है, तो वो है लॉग ऑफ लॉग 2। तो दोस्तों यहाँ पे कहीं पर भी वेरिएबल प्रेजेंट है क्या, तो नहीं। तो दोस्तों अगर यहाँ पे कोई भी वेरिएबल प्रेजेंट नहीं है तो ये बन जाएगा हमारा एक कांस्टेंट वाला टर्म, और ये कांस्टेंट का डेरिवेटिव आता है हमेशा जीरो। तो दोस्तों अगर इसका डेरिवेटिव है जीरो तो वो हमें यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये बन जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो दोस्तों इस आंसर को आप ये फाइनल आंसर के साथ टैली कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अपॉन में प्रेजेंट है ये x, और यहाँ पे भी अपॉन में प्रेजेंट है x, then यहाँ पे अपॉन में है लॉग x, तो यहाँ पे भी अपॉन में है लॉग x, और इसका बेस है e, और इसका बेस मेंशन नहीं किया है तो वो भी रहेगा e, और देन यहाँ पे प्रेजेंट है ये लॉग 2, और यहाँ पे भी प्रेजेंट है ये लॉग 2। तो दोस्तों इस तरह से ये हमारा फाइनल आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी। तो देखा दोस्तों ये लास्ट वाले दो तीन सम्स थोड़े से ट्रिकी वाले थे, बट दोस्तों अगर आप ये कंप्लीट फाइनल आंसर फाइंड करने से पहले ही हमें जो भी थोड़े से इंडिकेशंस मिलते हैं उसको अगर आप हमारे दिए हुए ऑप्शंस के साथ टैली करते हैं तो हमें मोस्ट ऑफ द केसेस में डायरेक्टली हमारा फाइनल आंसर मिल जाता है। तो वो फाइनल आंसर फाइंड आउट करने के लिए हमें इस सम को पूरा सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं होती है। तो दोस्तों अगर आपने ये वीडियो स्टार्ट टू एंड ध्यान से देखा है और कोई भी पॉइंट मिस आउट नहीं किया है तो आपको ये लास्ट वाले ट्रिकी वाले सम्स भी इजीली समझ में आए रहेंगे। तो दोस्तों इन कंपोजिट फंक्शन वाले सम्स के ऊपर आपको प्रैक्टिस सम्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिनके आंसर्स मैं कल कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर दूंगा। और दोस्तों अगर आप चाहते हो कि मैं इन प्रैक्टिस सम्स के ऊपर भी एक डिटेल वाला वीडियो बना दूं तो जल्दी से इस वीडियो को एक मंथ के अंदर थाउजेंड लाइक्स तक पहुंचा दीजिए। और दोस्तों अगर आपको आज के इस टॉपिक में जरा सा भी कुछ डाउट रहेगा then you can please comment down in the comment section. और अगर आपको आपके कोई क्वेरीज हमारे साथ या फिर बाकी सारे स्टूडेंट्स के साथ भी डिस्कस करने हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी पोस्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और दोस्तों अगर आपको हमारे Derivatives के बाकी सारे ट्रिक्स के वीडियोस भी देखने हैं तो उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर यहाँ पे ऊपर आई बटन में। और दोस्तों अगर आपको ये आज का वीडियो सच में हेल्पफुल लगा हो देन प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे LearnOpediA चैनल को और बेल आइकॉन में ऑल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिए ताकि आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस मिस ना कर जाए। और दोस्तों आप ये वीडियो आपके सीईटी वाले फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं सो दैट वो भी Derivatives के ये इजी वाले मार्क्स इजीली ASSURE कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वाले वीडियो में एक नए वाले इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ।